इस दुनिया के हर एक व्यक्ति में अनसुलझे हुए रहस्यों को सुलझाने का जिज्ञासा हमेशा होता है, लेकिन इस फिल्म के हीरो के अंदर ये जिज्ञासा पागलपंती है, क्योंकि जो रहस्य सुलझ सकते थे और इतने सालों तक जहां कहीं थे सही सलामत थे, लेकिन पूरे दुनिया का सफर करके उन रहस्यों को सुलझाएगा और उसके बाद उन्हें पूरी तरह से तहस नहस कर देगा और खुद भी अपने साथ उन रहस्यों के कोई अंश को ले नहीं जाएगा और दूसरों को भी लेने नहीं देगा। अबे तेरे को नहीं लेना है तो मत ले, लेकिन दूसरों को तो लेने दे। तो हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है, जहां पे मैं के आपका होस्ट और ये रहे मेरे दोस्त। बात करूंगा 2022 में आया हुआ फिल्म जो अभी आप लोगों के लिए अमेज़न प्राइम के ऊपर उपलब्ध है, जिसका नाम है अनचार्टेड के बारे में। तो बिना आपका वक्त बर्बाद किए शुरुआत करते हैं आज का व्लॉग। तो इस फिल्म की शुरुआत ही होती है सीधे तीस हजार फीट से, जहां पर एक लड़का मस्त में नींद की झपकियां ले रहा है। जब तक वो अपने होश में आता है तब तक हम चिल्ला रहे होते हैं, अबे छूते उठ जा। कैसे वैसे वो अपने आप को संभालते हुए प्लेन में चढ़ जाता है, तभी अपने दुर्भाग्य से और इस गाड़ी के भाग्य से वो फिर से गिर जाता है। लेकिन कोई अचानक उसके हाथ को पकड़कर हमें ठीक पंद्रह साल पहले ले जाते हैं, जहां पर वो और उसका भाई कहीं चढ़ रहे होते हैं। ये कहानी है नेथन और सैम, इन दो भाइयों की और उनके एडवेंचर्स की, जो फ्रांसिस ड्रेक के वंशज होते हैं। मतलब फिफ्टीन सेंचुरी में वो इंग्लैंड का एक्सप्लोरर भी था और एक पायरेट भी। लेकिन इक्कीसवीं सदी में उनका इस दुनिया में कोई माँ बाप नहीं, इसलिए वो लोग एक अनाथालय में रहते हैं और उन दोनों में बचपन से ही अपने पूर्वज जैसे ही प्राचीन वस्तुओं को चुराने की आदत होती है। अभी इसे जिज्ञासा कहो या फिर चूतियापा, ये आप लोग ही डिसाइड करो। उन्हें इतिहास और इतिहास में रहस्यमय से खोए हुए वो सारे खजाने हमेशा अपनी ओर आकर्षित करते हैं और उन्हें खोजने में उकसाते हैं। और ऐसे ही एक दिन संग्रहालय से दुनिया का नक्शा चुराते वक्त उन दोनों को पुलिस पकड़ लेती है और सैम क्योंकि वो बड़ा है इसलिए उसे कैद में डालने वाले होते हैं, लेकिन सैम अपने दस साल के छोटे भाई नेथन को अपनी एक निशानी देकर उसे छोड़ भाग जाता है और वादा करता है कि वो उसके लिए जरूर आएगा। वादा सिर्फ नाम के लिए अच्छे हैं, उसे कोई नहीं निभाता है। नेथन बड़ा हो जाता है और एक बार में बार टेंडर का काम करने लगता है। एक दिन उसके रेस्टोरेंट में प्राचीन वस्तु में व्यापार करने वाला एक बंदा विक्टर सुलिवन उसे उसी पांच सौ साल से खोए हुए सोने को खोज निकालने के लिए काम सौंपता है, जिसकी उसे बचपन से ही तलाश थी। और इतने सालों से जिसने अपने भाई को नहीं देखा, अभी उसे पता चल जाता है कि उसका बड़ा भाई भी इसी खोज में निकला है, लेकिन वो कहीं गायब हो चुका है। तो नेथन मंजे टॉम हॉलैंड, एवेंजर्स का स्पाइडरमैन का हीरो, कहता है कि ऐसा मौका तो मैं अपने हाथ से कभी जाने ना दूं। तो दोनों निकल पड़ते हैं इस खोए हुए बिलियन डॉलर से भी ज्यादा खजाने को और अपने भाई को खोज निकालने के लिए। अभी इस फिल्म में आगे क्या होगा, भाई मिलेगा या फिर खजाना मिलेगा, ये तो आपको फिल्म देखकर ही पता चलेगा और यही है इस फिल्म की कहानी। अब ये फिल्म एक वीडियो गेम पर आधारित है और इस फिल्म पर play station productions वालों ने भी पैसे लगाए और ये एक ऐसा गेम है जो खुद एक फिल्म से कम नहीं। तो इसके ऊपर फिल्म बनना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वो कभी ना कभी तो होने वाला था। लेकिन जो लोग वीडियो गेम्स नहीं खेलते उन लोग के लिए एक बहुत ही जबरदस्त एडवेंचरस फिल्म होने वाला है। इस गेम को मैं खुद पर्सनली खेल चुका हूं और इतना माइंड ब्लोइंग और एंगेजिंग गेम है कि पूछो मत। और बहुत ही अच्छा हुआ कि कास्टिंग भी उसी हिसाब से की गई है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस फिल्म को बनाई गई है। स्टंट्स, action सीन और ब्रेथ टेकिंग सीक्वेंसेस को बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है और गेम से भी बढ़कर इस फिल्म को बनाया गया है। ऐसा लगता है डायरेक्टर खुद इस गेम का बहुत बड़ा फैन है। तो जो गेम की कहानी है और जो इस फिल्म की कहानी है वो एक दूसरे से बहुत ही अलग है। उस वीडियो गेम्स के तो ऑलमोस्ट पांच छह पार्ट्स आ चुके हैं, तो हर एक पार्ट में से थोड़ा थोड़ा सीन्स लेकर, थोड़ा सारा action सीन्स लेकर या फिर स्टोरी लाइन को टुकड़ों में बांटकर उन्होंने इस फिल्म का एक इंडिपेंडेंट कहानी बनाया है। और बहुत सारे action सीक्वेंसेस जो इस गेम के अंदर थे उसी प्रकार से इस फिल्म के अंदर भी उसी टाइप से शूट करने की कोशिश की गई है। तो इस फिल्म के अंदर की जो सिनेमेटोग्राफी, प्लॉट और इस फिल्म का जो नरेशन है आपको स्क्रीन से हटने नहीं देगा। हर एक डायलॉग में कोई ना कोई इंफॉर्मेशन है और इस फिल्म का ट्रांजिशन यानी कि एक सीन से लेकर दूसरे सीन में बहुत ही सरलता से ऑडियंस को ले जाती है और उसी वजह से ऑडियंस इस फिल्म के साथ हमेशा अंत तक जुड़े रहती है और पूरे फिल्म को नेथन के नजर से देखने लगती है। इस फिल्म की कहानी इतनी अच्छी है कि वो आपको शुरुआत के दस पंद्रह मिनट में ही अपने ओर आकर्षित करके जकड़ लेती है और फिल्म के आगे आने वाले टेढ़े मेढ़े मोड़ को महसूस कराती है। फिल्म शुरुआत होते ही आपको प्रॉमिस करती है कि इस फिल्म के अंदर आपको ढेर सारा action, दो भाइयों का emotional रिश्ता और एक जबरदस्त एडवेंचर जिसके अंदर होने वाली है सोने की खोज, ये सब कुछ देखने के लिए मिलने वाला है। हाँ, शुरुआत में कहानी थोड़ी प्रेडिक्टेबल हो जाती है पर आगे आगे बहुत सारे चौंका देने वाले मौके देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन ओवरऑल फिल्म के ऊपर इतना इफेक्ट नहीं करता। इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक और एडिटिंग बहुत ही बढ़िया है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं Ruben Fleischer, जो खुद एक प्रोड्यूसर और zombie land, Venom, Gangster Squad ऐसे फिल्मों के डायरेक्टर भी रह चुके हैं। टॉम हॉलैंड और Mark Wahlberg के अलावा आपको Sophia Ali, Tati Gabrielle और Antonio Banderas भी देखने के लिए मिलेंगे। तो सभी अच्छे एक्टर्स हैं और सभी ने बखूबी से एक्टिंग किया है। और टॉम हॉलैंड की एक्टिंग ऐसे लगती है कि स्पाइडरमैन और नेथन में कोई डिफरेंस ही नहीं, सेम हरकतें करते हुए नजर आता है और कैरेक्टर और एटीट्यूड में कोई फर्क ही नहीं, जो एक्चुअल गेम से काफी अलग है और उनकी एज भी मिलती जुलती नहीं है। लेकिन क्योंकि इस फिल्म के आगे बहुत सारे पार्ट्स आने वाले हैं इसलिए उन्होंने स्टार्टिंग में ही उसी हिसाब से एक बहुत ही यंग एक्टर को चुन लिया। तो रेटिंग की बात करूं तो एमपी के अनुसार इस फिल्म को पीजी का रेटिंग मिला है, यानी कि इस फिल्म को कोई भी उम्र के लोग देख सकते हैं, लेकिन बच्चों को पेरेंटल गाइडेंस मस्ट है, यानी कि पेरेंट्स या फिर कोई भी बड़े एडल्ट्स के साथ ही बैठ के इस फिल्म को देखें। लेकिन ये फिल्म बच्चों से लेकर बूढ़े तक, यानी कि पूरी फैमिली पैक्ड फिल्म है, तो साथ में बैठकर कंफर्टेबल कॉन्फिडेंटली इस फिल्म को देख सकते हैं। ये फिल्म सिर्फ इंग्लिश में ही अवेलेबल है और विजुअली इंपेयर्ड फ्रेंडली फिल्म भी है। तो अगर आपको लगभग दो घंटे का एक action एडवेंचर ड्रामा फिल्म देखना चाहते हो और जो अभी तक आप लोगों ने ये फिल्म नहीं देखा, तो मैं कहूंगा इस फिल्म को बिल्कुल भी मिस ना करें और आपको हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। ओवरऑल फिल्म का एक्सपीरियंस एक्साइटिंग है, काफी अच्छा है, ढेर सारे action सीन्स और काफी सारे अलग-अलग कैरेक्टर्स को भी अच्छा स्क्रीन टाइमिंग दिया है, जो मुझे खास करके इस फिल्म के अंदर अच्छा नहीं लगा। और शायद आप लोग भी इस चीज को नोटिस करोगे कि इस फिल्म के अंदर जो इंसिडेंट्स है वो बहुत ही इलॉजिकल दिखाए गए हैं, जो रियलिटी से या फिर इस फिल्म की सिचुएशंस और सर्कमस्टेंसेस से बिल्कुल भी मैच नहीं होती, और इसी की वजह से आपको इस फिल्म में बीच-बीच में थोड़ा सा बोर हो सकता है। विक्टर सुलिवन की एक्टिंग मुझे बिल्कुल भी खास नहीं लगी। हाँ, एक सपोर्टिंग रोल है, पर नेथन की जिंदगी में उसका एक बहुत ही बड़ा और अहम हिस्सा होता है। तो Mark Wahlberg अगर इस गेम को अच्छे से देखते तो इस रोल को अच्छे से प्ले कर पाते, पर उन्होंने इस फिल्म के अंदर अपना एक अलग ही विक्टर सुलिवन का कैरेक्टर बना दिया है। लेकिन ये सब मैं गेमर्स पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं, नॉर्मल पब्लिक को इससे इतना कुछ फर्क पड़ने वाला है नहीं।
पर नॉर्मल पब्लिक भी जब ये फिल्म देख रही है तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि Mark Wahlberg की एक्टिंग बहुत ही डल नजर आती है और ऐसा लगता है कि जबरदस्ती की एक्टिंग कर रहा है। लेकिन इन चीजों के अलावा ये फिल्म पैसा वसूल है और बोर बिल्कुल भी नहीं होंगे और इसका सेकेंड पार्ट भी बहुत ही जल्द आने वाला है। ये फिल्म अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो एक बहुत ही वीकेंड टाइप वाला फिल्म है, लेकिन आप इसे वीकडे में भी देख सकते हो। तो ये फिल्म देखना है या नहीं देखना ये आप लोग डिसाइड करो। लेकिन आप लोगों को मेरा व्लॉग कैसे लगा है मुझे कमेंट करके जरूर बताओ। आप लोगों का बहुत ही शुक्रगुजार हूं कि आप आपके कीमती समय में से थोड़ा सा वक्त निकाल कर मेरा एक छोटा सा व्लॉग देखते हो। तो बस आज के लिए इस व्लॉग में इतना ही। अगर आपको मेरा चैनल व्लॉग कंटेंट पसंद आता है तो उसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने और घंटे का आइकन दबाने का तो तुरंत वो ऑल बटन दबाने का, ताकि मेरे जब भी नए नए व्लॉग्स आएंगे उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आएंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या फिर मेरे दूसरे व्लॉग्स भी देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पे या फिर एंड स्क्रीन में उसके लिंक्स आ रहे हैं, आप वहां पे भी जाकर देख सकते हो। तो आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे दूसरे व्लॉग पे। टिल then tension लेने का नहीं, माँ बाप को परेशान करने का नहीं, बाजले को बेवजह छेड़ने का नहीं, सब्सक्राइब किए बिना जाने का नहीं। क्या बाय।